तो आज मेरे किचन में बन रहा है sardiyo me बनने वाला स्पेशल aaloo matar ki sabji, जो एकदम स्वाद से भरपूर है और इसे कोई भी बना सकता है बिना किसी झंझट के। पहली बार में ही काफ़ी शानदार बन के उतरता है ये आलू मटर की रेसिपी जो है। तो चलिए इस शानदार सी रेसिपी को बनाते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने सबसे पहले मटर को छील लिया था और आलू को भी छीलकर पानी में डाल दिया था। तो अब इसे हमने मीडियम साइज में काट लिया है। देखिए मटर को छील लिया है और आलू को भी काट लिया है। तो अब हम यहाँ पे अदरक लहसुन जो है इसे भी कूट लेंगे। तो आप इसे पीस कर भी डाल सकते हैं, लेकिन हम इसे कूट ले रहे हैं। देखिए कुछ इस तरह से। तो आलू मटर बनाने के लिए हमने यहाँ पे प्रेशर कुकर को चूल्हे पे चढ़ा लिया है। सब्जी हम कुकर में ही बनाएंगे और इसमें डाला है तेल। कुकर गर्म हो चुका था तो तेल भी गर्म हो चुका है। अब यहीं पे डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा, ये दो छोटी इलायची है, एक सूखी लाल मिर्च, एक तेज़पत्ता और एक दालचीनी का टुकड़ा है। यहीं पे हमने दो खड़े लौंग डाल दिया था। तो इन सबको हमने अच्छे से तेल में चटका लिया है। तो अब यहाँ पे डालेंगे जो हमने अदरक लहसुन को कूटा था उसे, और इसे भी इन सब के साथ थोड़ी देर चटका लेंगे। देखिए तो अदरक लहसुन जो है वो भी तेल में अच्छे से भुना गया है, देख सकते हैं आप एक मिनट तक। तो अब यहाँ पे डाल देंगे ये हरी मिर्च है, और हरी मिर्च को भी हम थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। देखिए तो सबको हमने अच्छे से भून लिया है। अब यहाँ पे डाल देंगे प्याज। तो ये एक मीडियम साइज का प्याज था। देखिए तो प्याज को हम इनके साथ अच्छे से भूनेंगे। तो देखिए प्याज जो है वो भून गया है, बिल्कुल गुलाबी कलर प्याज का आ गया है। तो हमें प्याज को इतना ही भूनना था, इससे ज़्यादा नहीं भूनेंगे। देखिए तो अब यहीं पे हम डाल देंगे टमाटर। तो ये हाइब्रिड टमाटर है, थोड़ा बड़ा साइज का था, तो हमने एक टमाटर को अच्छे से बारीकी से काट लिया है। अगर आप चाहे तो इसे पीस कर भी डाल सकते हैं। देखिए तो टमाटर डाला है, तो अब यहीं पे डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, ताकि टमाटर जो है जल्दी से गल जाए, भुना जाए। और टमाटर के साथ ही मसाले जो है इन्हें भी डालकर हम भून लेंगे। तो यहीं पे डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर है, और ये एक चम्मच धनिया जीरा का पाउडर है, और एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर है। तो हल्दी यहाँ पे थोड़ा कम लग रहा है, तो इसमें हम थोड़ा सा हल्दी और डाल लेंगे। देखिए अब इन सारे मसालों को प्याज और टमाटर के साथ अच्छे से भूनेंगे।
आँच को यहाँ पे मीडियम लो कर देंगे। मीडियम लो आँच पे मसालों को अच्छे से, टमाटर, प्याज और मसाले, इन सबको अच्छे से हम भूनेंगे। देखिए तो अब यहीं पे हम ढक्कन लगा देंगे। हमें सीटी नहीं लगाना है, बस ऊपर से हल्के से ऐसे ढक्कन को रख देना है और दो से ढाई मिनट तक मसाले को भून लेना है। और ये देखिए, पूरे ढाई मिनट बाद मसाले जो है अच्छे से भून रहे हैं। देखिए, और इनका तेल भी सेपरेट हो गया है, आप देख सकते हैं। तो इन्हें अच्छे से चला लेंगे, मिला लेंगे चारों तरफ से। तो ये मसाले जो है सब भून के तैयार हो चुके हैं। तो अब यहीं पे हम डाल देंगे आलू। देखिए, और आलू के साथ ही हम इसमें मटर भी डाल देंगे। तो आलू और मटर दोनों को हमने कुकर में डाल दिया है और इन्हें मसाले के साथ अच्छे से मिलाएंगे, मिक्स करेंगे चलाते हुए। और आँच को यहाँ पे हम मीडियम लो ही रखेंगे। देखिए, बहुत ही शानदार ये recipe होता है। आप एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा, बहुत टेस्टी बन के तैयार होता है ये recipe और कोई भी इसे बना सकता है। तो अब यहाँ पे ढक्कन लगा के तीन से चार मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे। और देखिए, पूरे चार मिनट बाद सब्जी जो है अच्छे से भून रहे हैं। इसे भूनने से ये होगा कि सब्जी का जो मटर का जो कच्चापन है वो निकल जाएगा। इसे अच्छे से चला लेंगे। सबको अच्छे से मिला लिया है, देख सकते हैं आप। तो अब यहीं पे डालेंगे एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर है ये। और सब्जी का स्वाद जो है इसे बढ़ाने के लिए हम यहीं पे थोड़ा सा कसूरी मेथी डाल देंगे। तो अगर आप यहाँ पे सब्जी मसाला डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, या जो किचन किंग होता है उसे भी डाल सकते हैं। इसे डालने से ये होता है कि सब्जी का टेस्ट जो है वो काफ़ी बढ़ जाता है। सबको अच्छे से हम मिला लेंगे देखिए, और इसे डेढ़ से दो मिनट तक ऐसे ही बिना ढके भून लेंगे। तो अच्छे से सब्जी को हमने भून लिया है, आप देख सकते हैं। तो अब यहाँ पे थोड़ा सा गर्म पानी, गुनगुना पानी डालेंगे इसमें और इसे अच्छे से मिला लेंगे, सब्जी के साथ चला लेंगे। देखिए, तो पानी डाल के सब्जी को अच्छे से मिला लिया है, आप देख सकते हैं। ये देखिए, सबको अच्छे से मिला लिया है। और यहाँ पे आंच को हम मीडियम हाई कर देंगे और ढक्कन लगा के इसमें हम दो सीटी आने देंगे। अगर आपने आलू का साइज़ इससे थोड़ा बड़ा रखा है तो दो के जगह तीन सीटी लगा सकते हैं, इससे आलू जो है आसानी से गल जाएगा। और पूरे दो सीटी के बाद ये देखिए सब्जी जो है वो बन के तैयार है और आप देख सकते हैं कितना शानदार दिख रहा है। कलर देखिए इसका कितना शानदार आया है। चलिए इसे चला के देखते हैं। और ये देखिए, बहुत ही बढ़िया सब्जी जो है वो सब बन के तैयार हुआ है और इससे बहुत बढ़िया सुगंध आ रहा है, आप देख सकते हैं। ये देखने में कितना शानदार दिख रहा है।
सब्जी में एक भी आलू नहीं टूटा हुआ है, आप देख सकते हैं। और ये बढ़िया से गल भी गया है, एकदम बढ़िया से ग्रेवी के साथ आलू मटर जो है बन के तैयार है। तो अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया और एक हरी मिर्च। तो गर्मा गर्म आलू मटर सर्व करने के लिए तैयार है। तो आज हम आलू मटर की सब्जी के साथ गर्मा गर्म पूरी सर्व करेंगे। तो इसके लिए हमने आटे में थोड़ा सा घी, नमक और अजवाइन डाल के आटे को अच्छे से गूँथ लिया था। अब इसका हमने गोल गोल पूरी बेल के देखिए इसे गरम गरम तेल में छान रहे हैं। तो देखिए गर्मा गर्म पूरी जो है तैयार है। अब हम इसे आलू मटर की सब्जी के साथ सर्व कर लेंगे। तो आप इसे चावल के साथ, रोटी के साथ, पराठे के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही swadisht, बहुत टेस्टी लगता है ये किसी के भी साथ। अगर ये गर्मा गर्म चावल के साथ मिले तो क्या बात हो। और आपने देखा ही कि ये आलू मटर की सब्ज़ी बनाना कितना आसान है। तो आप एक बार मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।